हलो बच्छों आज मैं बात कर रहा हूँ डाइ इलेक्टरिक्स और पॉलराइज स्विल्च तो डाइ इलेक्टरिक्स और पॉलराइज स्विल्च तो इसमें बहुत कम jewelry Ti Induce होती है इसका मतलब यह हुआ कि dielectric materials में free electron बहुत कम होते हैं अगर बहुत जादे electric fill आप देते हैं बाहर से बहुत जादे excess amount में तब जाके उसमें कुछ polarity induced होती है तो heading है dielectrics and polarization, the effect of dielectrics the insulators in which microscopic local displacement of charges take place in presence of electric field are known as dielectrics यह यह कहना चाहता है कि जैसे कि कोई non-conducting material है जिसको हम लोग dielectric होते हैं generally non-conducting material को है हम लोग dielectric water तो non-conducting material को अगर आप external elective field में रखते हैं तो उसमें बहुत कम amount में polarity induced होगा जैसा कि मैं last class में बताया था कि अगर external fields किसी metal prop देते हैं तो उसके bond सभी क्या कर जाते हैं? ब्रेक कर जाते हैं और ब्रेक करने के बाद completely charge produce कर जाते हैं और ओचार्ज external electric field के opposite में force लगाती है जिसके वज़ा से metal के अंदर यानि conductor के अंदर net electric field के आज जाती है? जीरो हो जाती है ओके? यहाँ पर बाइसा नहीं है यहाँ पलिका है कि the insulators in which microscopic local displacement मतलब कि बहुत कम amount में बहुत कम amount में जाना, चार्ज क्या करता है? इंड्यूस होता है चार्ज टेक्रेस इन परजेंस अफ इलेक्रिक फिल्ट अर नोन अज डाइलेक्रिक उसको हम लोग डाइलेक्रिक होगते हैं यह से माली चौक है तो चौक को आप डाइलेक्रिक कर सकते हैं इसको बाहर से इलेक्रिक फिल्ट पर दीजिएगा तो बहुत कम amount में चार्ज इंड्यूस्ट होगा मतलब कि इसका completely bond नहीं टूटेगा दूसरी बात यह है कि अगर इसमें completely bond नहीं टूटेगा तो इसके आंदर नन कंडूक्टर्स अप तो शर्टेन वैलू अप फिल्ट डिपेंडिंग अन इट्स नेचर इफ द फिल्ट इस लिमिट वैलू इच कोल डाइलेक्रिक स्टेल्ट और यह लूज दियर इन्सुलेटिंग प्रपरटिज आंद बिगन कंडूक्टर्स यह का रहा है कि जैसे इसमें आप फिल्ट अप्लाई कर रहा है तो बहुत थोड़ा सा फिल्ट अप्लाई किया है तो हो सकता है कि बहुत माइनूट चार्ज हिंडूसर और ज्यादा फिल्ट अप्लाई करते हैं बहुत जदे फिल्ट अप्लाई करते हैं एक ऐसा फिल्ट का इसका बॉंड कम्प्रेटली क्या कर जाए टूट जाए तो यह लिखा हुआ कि डाइलेक्ट्रिक आर नॉन कंडुक्टर्स अप्टो सर्टेन भाइलू अप फिल्ड डिपेंडिंग अनिट्स नेचर इप्टा इक्सेट्स दिस लीमिट अगर फिल्ड को इसके जो लीमिट है तो सहने की जो समता है उससे बढ़ा किया जाए वैलू और डाइलेक्ट्रिक स्टेंथ और यह लूज दियर इंसुलेटिव बियाएवियर को लूज कर देगा और क्या बन जाएगा कंडुक्टर बन जाएगा मतलब कि इधर पूरा पोजेटिव चार्ज इसका पूरा निग जाएख यह लूज दाएलेक्ट्रिक स्टेंथ इसका घ्राइंगे एलेक्ट्रिक फेल्द आएलेक्ट्रिक मैख्ट्रिक स्टेंथ और नोर इसको तोल्रेट कर सकता है उसी श्ट्रेंथ को लोग उसी बैलू आप टूठने तुठने गोगा है तो इसकी हम एक लोग डाएलेक्ट्रिंध के श्डेंद्थ भयते हैं माल लीजे इसे सो एसे निटन का फोर्स लगेगा तो यह तूट जाएगा एख अब हम फूर्स लगा रहे हैं तो पांनों סट निट नगाइए और 95 लगाया, फिर 98, फिर 99 लगाया और फिर 99.99 लगाया, हां 100 पर उतने वाला है, तो 99.99 डाइलेक्टरिक स्ट्रंथ का दाएगा है, इसका मतलब कि मैक्सिमम् ज फोर्स है, तो 100 न्यूटन पर तूट गया, तो 99.99 ये सह सकता है, है ना, तो वो कितना टॉलरेंट कर सकता है, है the dielectric strength he defined as the maximum value of electric field that dielectric can tolerate without breakdown, मतलब उसका bond completely break नहीं किया है, अब थोड़ा सा अगर field का value बढ़ा देगे, तो completely वो तूट जाएगा, तो जो थोड़ा सा जो field बढ़ा रहे हैं, उससे just जेस्ट पाहले का value है, उसको हम लोग बोलते है, डाइलेक्ट्रिक एस्ट्रेंट, अब देखिए, डाइलेक्ट्रिक जो constant होती है, वो कैसे और term होती है, डाइलेक्ट्रिक जो constant होता है, वो कहीं तरिका से हम लोग को define करते हैं इसको, डाइलेक्ट्रिक constant क, इसे ही हो गया है, इसे मालने क्या पर मेटल है, इसका अपना के मेटल का होगा, है ना, तो के जो होगा मेटल का, डाइलेक्ट्रिक constant के, वो मेटल के इन इन प्रीटिव होता है, वो कि माइका होती है, सितनी बहलेक्व एब्लीकck भाइल,माइक्व के अभ्लीक वर्योओं होती है, इसके ना, जो देट होती है, तो यह सारी चीज आपको यादकर लिक auditory है, यह कोई यादकर लिक लएं, यह आपको ऊस्चन में दिया हुआ रहेगा अब तैसे माल लिजिए कि यहां पर और यहां पर दो चार्ज है और इसके बीच का जो डिस्टेंस है और क्या है डी है ओके इसमें बीच में क्या है एयर है तो एफ जो होगा है एफ नौटिस का नाम दे जाते हैं वन बटे फोर पाई ऑप्सला अग कीव ओ टुर अडिवाइड थे क्या हो गया है डी स्व brig इस तरह से हो का अब क्या है कि यहां भी हुए है यह हो गया क्या क्या DW यह हो गया क्या क्या क्यू और यहां पर क्या हो गया है अब यहां पर कोई एक non-conducting material आप रह दिया है आप इसकी डाइलेक्टरी कोंस्टेंट कितनी है के और यह non-conducting अब इसमें जो फोर्स लगेगा हो कैसे लगेगा एक मीडियम इसका नाम दिया जाएगा यहां पर ओप्सलन लिखेंगे इन्टु की वड़ियम होगा वह वान बटे फोर्स पाई ओप्सलन जीरो और ओप्सलन आर इन्टु की वडियम होगा अब दिवाइड बटे d square यहां पर होगे क्या ओन बटे 4 फोर्स पाई ओप्सलन लॉट फोर्स फोर्स पाई ओप्सलन नॉट की वड़ियम होगा दिवाइड बटे dk square into 1 बटे epsilon r तो इह हो गया क्या f0 आडिवाइड़ बटे epsilon r epsilon r को हम लोग बोलते है relative primitive relative permittivity इसको बोलते है इह epsilon r है को क्या हो गया k हो क्या हो क्या हो गया k हो गया epsilon r हो गया dielectric constant k यहां पर एक metal है उसका k का value intuitive होता है k माई का है k का value 6 होता है अब यहां पर चार्ज q1 है यहां पर चार्ज q2 है अब इस दोनों के बीच का distance क्या है d है तो f0 बराबर 1 बटे 4 बटे टेकल इसके बीच में रख दिया उसका dielectric constant k है और distance पहले बहीं जैसा है fm is equal to 1 बटे 4 pi epsilon into q1 q2 d square medium है epsilon equal to epsilon 0 epsilon r f medium is equal to 1 but 4 epsilon 0 epsilon r into q1 q2 d square f medium is equal to 1 but 4 epsilon 0 q1 q2 d square into 1 but epsilon r f medium is equal to 1 but 4 epsilon 0 q1 q2 d square into 1 but epsilon r अब इतना का यह values है यह वाला values वो क्या लिखोगे f medium is equal to f0 but epsilon r तो epsilon r जो है वो relative permittivity है और epsilon r को हम लोग के भी लिखते हैं यानि कहने का मतलब यह हुगा कि आप फर्मूला में उसको k की टर्म में लिख सकते हैं जैसे fm fm is equal to f0 अटिवादे बाटे k तो k is equal to kya होगे f0 अटिवादे बाटे fm तो यह है no unit and dimension no unit and dimension dielectric constant having no unit and dimension dielectric constant having no unit and dimension it is the number तो उसी तर से आप लिख सकते हैं ठीक है तो now in other medium in other medium force decreases okay now in other medium force क्या करता है decrease करता है उसी तर से f medium जो होगा f0 divided by k e medium is equal to e 0 divided by k b medium is equal to b 0 divided by k यह सब आपको formula मिल गया कि other medium में electric field electric force and potential यह सभी के value क्या होती है घटती है other medium में dielectric के वज़ास है clear even अब इसे माल लेजिए एक्टोटा सा question है find a force find a force find a force when two charges two charges separated two charges placed placed in between my card f0 जुआ है उसका value इसे कि यहां पर होगे आपको q1 q2 इसके बीच का दूरी कितना है d है तो यह air में है q1 q2 d 3 कि सेंटिमेंट माइका रखेंगे तो क्या होगा सबसे पहली बात कि इसका air का value निकाल दीजे f0 is equal to 1 by 4 pi epsilon 0 और माइका का भैलू जो है k dielectric पोशे दो 6 है तो यहां पर होगे q1 q2 आदिवादर बाते d square तो f जो 0 होगा वो क्या होगा 9 into 10 to the power 9 into q1 6 into 10 to the power minus 6 or 6 into 10 to the power minus 6 or divided by d square 3 into 10 to the power minus 2 now इसका क्या होगा s square f0 is equal to 1 by 4 pi epsilon 0 q1 q2 by d square f0 is equal to 9 into 10 to the power 9 into 6 into 6 into 6 into 6 into 6 into 10 to the power minus 12 10 to the power 9 into 10 to the power 9 into 10 to the power minus 12 into 10 to the power 4 9 into 9 into 9 plus 4 13 होगा 36 into 10 to the power 36 into 10 to the power minus 12 36 into 10 तो यह होगे क्या 36. इसके धिए प्या- Cr まだ 0 2 0 0 5 एक मीडियम इस इकल टू एक जीरो थिरी शिक्स जीरो अट इभाड़े पटे के यह क्या 6 तो यह आ गया 60 न्यूटन वैलू क्या होगे डिक्रीज कर गए एक एयर में है 360 जीरो न्यूटन, आप मीडियम में 60 न्यूटन का फोर्स है, मीडियम में इस ते घट जा रहा है, तो अधर मीडियम में फोर्स क्या हो जाती है, घट जाती है, ओके? अधर कंसेप्ट की बाद करते हैं, जैसे मालने जीए कि आप यहां पर मेटल रखते हैं, मेटल रखते हैं, लाश्ट क्लास में से डिस्कुशन मैंने किया था, तो इस तरह से मेटल इसमें ऐसे रखता है, पलस माइनस, पलस माइनस, पलस माइनस, पलस माइनस, पलस माइनस, यहां पर इलेक्ट्रिक फिल इंटेंसिटी जीरो दिया गया है, अगली बार जो है, इलेक्ट्रिक फिल की इंटेंसिटी के कुछ बाईडू दे रहा है, जैसे ए है, तो यहां पर हो गया क्या? अब यहांपर क्या हो गया आपको माइनस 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 यह हो गया प्लस प्लस यह माइनस प्लस माइनस प्लस माइनस प्लस माइनस प्लस आइसा हो गया पूजीटीब चार्ज में फोस्स लाएगा इधर लगेगा धु को तुम फोस्स पॉजीटीब Moving सब्सक्राइब अब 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 इलेक्ट्रिक फिल का मान और बढ़ाईए एकदाम हाई भेलू कर दीजिए एक वेलू और बढ़ाईए मत्द कि टू ए कर दीजिए ना इस दिस्ता में तो क्या हो जाएगा यह बढ़ाई करते हैं कैज द हुट पड़ाईगें फिल्द करें का में यह नदर में क्या करें हैa तो इं जो होगा जीरो होता maintenance निदर पॅई होगा ऐसा बात मैंने लास्ट क्लास में किया था सेम इसी तरह का डिसकाशन किया था अब बात करते हैं क्या इसमें डाइलेक्ट्रिक है ना में नॉन कंडुक्टिंग मेटेरियल में क्या होती है नॉन कंडुक्टिंग मेटेरियल है तो उसके बाद डाइलेक्टिक कॉस्ट्रिक होगा उसके पास नॉन कंडुक्टिंग मेटेरियल है तो उसके पास होगा डाइलेक्ट्रिक कॉस्ट्रिक नॉन कंडुक्टिंग मेटेरियल है इसमें अगर फिल्ड अब देते हैं बहुत जादे आमंट इस तरह से तो इसमें क्या होगा कि बहुत कम इस तरह से पोलरीटी इंडूस होगा, मतलब कि पलस क्यूपी यहां पर हो गया माइनस क्यूपी, फिर भी इसके अंदर इन जो है, नॉट जीरो होगा, इलेक्ट्रिक फिल्ड इंसाइड, जीरो नहीं होगा, क्लियर, मतलब कि आप बाहर से दिये हैं, इनॉट इंडूस क्या हुआ है, इपी हुआ है, तो जो इई इन है, वो क्या हो गया, इनॉट माइनस इपी नॉट इकूल टी जीरो के बराबर नहीं होगा, इसके अंदर क्या है, नॉन कंडुक्टिंग मेटेरियल, जो कम्प्लेटली टूटा हुआ नहीं है, तो इन साइड इसका जीरो नहीं होगा, इन लिखे हुए है, इन, इन इक इकल टू, E0 माइनस EP, इसको इंड्यूश कॉण्टिटी बलते हैं, अब इसको ऐसे हम ली सकते हैं, इपी is equal to E0 minus E क्या लिखेंगे अब E क्या को कले है शीगमा P divided बटे है शीगमा P बटे है टू A Opsalon सरी 2 Opsalon not लिखेंगे इलेक्ट्री को बहएडो और यहां पर क्या लिखेंगे सिग्मा डिवाइड बटे टू आप्सालों नॉट यहां पर लिखेंगे का अंदर बे अंदर बे नॉन कंडूक्टि मेंटरियल है तो सिग्मा बटे टू आप्सालों जीरो इन्टो के लिखेंगे अब यहां पर अंदर में नॉन कंडूक्टिंग मेटेरियल है इसका डाइलेक्टिक कॉंस्टेंट के है तो फिल्ट का मेलों क्या अगट जाएगा अब यहां पर जो आप लिखेंगे है अब यहां पर लिख सकते हैं क्या सिग्मा पी मैंने इंडूस वखला टू ऑप्सालों जीरो इज़ीकल टू सिग्मा बटे टू आप्सालों जीरो ओन माइनस वान बटे कितना के ऐसे निख्या तो यह और यह कैंसल हो जाएगा सीगमा पी इस इकल ट्दू सिगमा 1 – 1 k वंपते की हैं इंडूस्ट शर्फेस चाष्ट कलेंगे इसको गोलें कि इंडूस्ट सर्फेस चाष्ट डैसीटी मा जह है महां किया सर्फेस सर्फेस चार्ट डेनसीटी इसको पढ़े ओके और सिगमा पी को बले के इंड्यूज्ट सर्फेस चार्ट डेनसीटी इंड्यूज्ट सर्फेस चार्ज सिगमा पी को बो बोलेंगे इंड्यूज्ट सर्फेस चार्ट गय के इंसका नाम है इंड्यूज्ट सर्फेस चार्ट डेनसीटी और सिगमा बराबर होता क्या है q वटे एरिया जिगमा पी बराबर क्या होगा q 나왔 a एरिया तो अब यहां पे पूट करेंगे Q डिभाइडर बटे एरिया इस इकल टू QP डिभाइडर बटे एरिया 1-1 बटे कितना के एरिया से एरिया कर जाएगा तो Q is equal to QP 1-1 बटे के तो Q is equal to क्या होगा QP 1-1 बटे के एरिया क्या होगा QP 1-1 बटे के QP Q is equal to इतना induced होगा चार्ज अब बाब कर रहे हैं आमनों पोलराज़ेस है कि काफी इसे हैं कई बार क्वेश्चन पूश्च चुका है यह ना ओ फूल्टा लिखा गया यहाँ पर होगा QP यह QP होगा इंड्यूस इतना चार्ज इंड्यूस्ट होगा ओके अब हाँ करते हैं नोन पोलर मॉल्कुल non-polar मॉल्कुल मॉल्कुल by ग ऑल्कुल मॉल्कुल मुल्कुल हैविंग नो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट यानि इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट नहीं होगा ननपोलर मुल्कुल तो मुल्कुल हैविंग नो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट नहीं होगा मोल्पूल हाईभिन oh electric like १ जब bat नहीं होगा 4 perquèसे क्या आधे नमोट मोल गाती है मताँ थीकोर एकोल którego कुझेदूलcondu नो एकोल म्नीचिवड़ एंड आपोजीट इन नेजर अपोजिट इन नेचर चार्ज प्रोडिक्स अपोजिट इन नेचर चार्ज प्रोडिक्स टीक है जैसे कि मॉलकुल में है कि यहां परिषी को सब्सक्र收ब नहीं है तो इसमें कि इसे में किशीन quick 59 no electric dipole, no electric dipole moment, इसमे कोई electric dipole moment? नहीं, कोड़ाओ, okay, no electric dipole moment, अब देखिया, polar molecule, polar molecule, इसको क्या बोलते हैं, molecule having, electric dipole moment, electric dipole moment, molecule having electric dipole moment, okay, direction of electric dipole moment, direction of electric dipole moment, direction of electric dipole moment, from, from negative charge, from, negative charge to positive charge, direction of electric dipole moment, from negative charge, to positive charge, direction of electric dipole moment, from negative charge, to positive charge, negative से कहाँ है, positive, electric dipole moment का direction, clear, यहाथ को doubt, okay, तो, direction of electric dipole moment, from, from, negative charge, to, positive charge, negative से, positive charge के तरफ, direction, यहाथ, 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 यहा इक्वोल मैंनिचीवड़ पॉजिट इन नेचेर चार्ज़ पॉजिट इक्जाम्पल में है एक्सीयल एक्जामपल में आप लेख सकते हैं एच और सी यह पर लिखेंगे तो एच क्या हो जागा प्लस क्यू और सी यह हो गया माइनस क्यू आई वह गया क्या प्लस क्यों तो माइनस क्यू से प्लस क्यू के तरफ क्या होगा माइनस क्यू से प्लस क्यू के तरफ क्या होगा माइनस क्यू से प्लस क्यू के तरफ डैरेक्शन होगा डाइपोल का जीसे कि एच टू है एच टू ओ तो यहाँ पर ओ है इस तरह से बन जाता है एच और एच तो यह प्लस क्यू या इसके लिए हो गया प्लस क्यू तो यह बन जाएगा आपको इस तरह से कि यह है आपका माइनर टू क्यू और यह है आपका यह है आपका प्लस क्यू और यह है आपका प्लस क्यू तो एक टॉटाइप पोल ऐसे आएगा पी इधर भी आएगा तो कितना आएगा पी ही आएगा और इसका फेलू अगर माल लेते हैं कि ठीटा है दोनों के बीच का एंगल तो जो पी रिजल्टेंट आएगा जो पी रिजल्टेंट आएगा हो कितना आएगा टू पी आ कोस ठीटा भाई टू ऐसा होगा क्लियर यहां तक कोई डाउट यहां तक कोई डाउट नहीं है तो आज हम लोग चोब पढ़े हैं वोग डाईलेक्ट्रिक्स एंट पॉलराजियसं करें हैं है ना इन्सीयाटी के एकौर्डिंग पढ़े हैं और बॉड के लिए हमने पढ़ा तो आज का क्लास में यहीं स्ट